हेलो दोस्तों, आइए हम पढ़ते हैं दिल्ली सल्तनत के बारे में। दिल्ली सल्तनत का कार्यकाल जो है बारह सौ छः ईस्वी से लेकर पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी का बीच का दौर को दिल्ली सल्तनत कहा जाता है। दिल्ली सल्तनत का स्थापना जो किया था कुतुबुद्दीन ऐबक किया था। इससे पहले कि जो मैं इसके बारे में बताऊँ कि मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान जो कि तराइन का पहला युद्ध हुआ था, तराइन एक जगह है, वहाँ पर युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में। पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी को पराजित कर दिया और मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान से पराजित होने के बाद लहंगा उठाकर भाग गया था। उसके बाद उसने फिर तैयारी किया और ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में जयचंद के सहारे, जयचंद एक शासक थे जिन्होंने पृथ्वीराज चौहान के बारे में सब कुछ बता दिया था मोहम्मद गौरी को, और मोहम्मद गौरी ने ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में तराइन का सेकेंड युद्ध होता है और आने के बाद पृथ्वीराज चौहान को हरा देता है। हराने के बाद पृथ्वी मोहम्मद गौरी को ये बात का पता हो चुका था कि पृथ्वीराज एक महान शासक और ताकतवर शासक है। बचने के बाद ये पता चल चुका था कि पृथ्वीराज चौहान बर्बाद कर देंगे, इस वजह से मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को हत्या कर दिया। और या, और जयचंद को ये लगा था कि पृथ्वीराज चौहान का कत्ल हो जाने के बाद हमारा साम्राज्य जो है बड़ा हो जाएगा, लेकिन मोहम्मद गौरी ने कुछ दिनों के बाद जयचंद को भी सफाया कर दिया। उसके बाद उसका तीन गुलाम थे जिन्होंने कुतुबुद्दीन ऐबक था, यल्दोज और कुबाचा, जिसमें से कुतुबुद्दीन ऐबक दिल्ली सल्तनत का नींव रखा, क्योंकि वो जाने के बाद कुतुबुद्दीन कुतुबुद्दीन ऐबक को दिल्ली का साम्राज्य बनाकर चला गया था। तो आइए हम दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ते हैं। दिल्ली सल्तनत जो है बारह सौ छः से लेकर पंद्रह सौ छब्बीस के बीच के कार्यकाल को दिल्ली सल्तनत कहा जाता है। दिल्ली सल्तनत में जो पहला वंश था वो गुलाम वंश। गुलाम वंश इसलिए कहा जाता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक जो था मोहम्मद गौरी का गुलाम था, इस वजह से इस, इस वंश को गुलाम वंश कहा जाता है। आइए हम थोड़ा सा ट्रिक के बारे में पढ़ लेते हैं। वंश, दिल्ली का जो वंश है उसका ट्रिक है गुल खिले तो सांस लो, यानी कि गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश, लोधी वंश। अगर इसकी संस्थापक की बात की जाए तो इसकी, इसकी संस्थापक कौन कौन सा है, तो ट्रिक के तौर पर है एबो, एबो जल गया खीबो से, मतलब कुतुबुद्दीन ऐबक, खिलजी वंश, गयासुद्दीन तो खिलजी, ये सब थे। लंबा कार्यकाल की बात की जाए कि दिल्ली सल्तनत में सबसे लंबा कार्यकाल किसका था, क्वेश्चन पूछता है, इस वजह से बताना जरूरी है। इसका ट्रिक है तुगलक सखी, मतलब तुगलक वंश जो था सबसे लंबा कार्यकाल किया था। उसके बाद हम पढ़ते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक का कार्यकाल। कुतुबुद्दीन ऐबक का जो कार्यकाल है बारह सौ छः से लेकर दस, बारह सौ दस के बीच में इनका कार्यकाल था। कहा जाता है कि इन्हें लाहौर में चौगान खेलते समय घोड़े से गिरने के बाद इनकी मृत्यु हो गई थी। तो कुतुबुद्दीन ऐबक का कार्यकाल पढ़ लिए। इसके सुल्तान की उपाधि धारण नहीं किया था, सुल्तान की उपाधि धारण नहीं किया था इसने, सिपाही, इसने मलिक का उपाधि धारण किया था। इसको दया, इसने गरीबों का दया दृष्टि से देखता था और यह कुरान बिल्कुल इसको कुरान याद था, इस वजह से कुरान याद होने के कारण इसे कुरान खान, कुरान खान भी कहा जाता है। लाखों का दान देने वाला कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श भी कहा जाता है। और इसका गुरु जो थे बख्तियार काके, जो कि इसके गुरु थे बख्तियार काके। ये हम पढ़ लिए, ये भी पढ़ लिए। उसके बाद हम यह पढ़ते हैं, इसने एक भारत में मस्जिद का निर्माण करवाया था, जिस मस्जिद का नाम है कुबतुल इस्लामिक मस्जिद का निर्माण करवाया था। इसके बाद इस इन्होंने मिन्हा, इसके दरबार में दो कवि थे, एक मिनहाज नाम का था और एक निहाज नाम का था। उसने किताब जो लिखे थे वो ताकात ए नासरी और एक लिखा था उर नासरी पुस्तक, दो पुस्तक लिखे हुए थे। ऐबक ने अजमेर का अभियान किया और अजमेर का अभियान जीतने के बाद वहाँ पर एक सांस्कृतिक सांस्कृतिक स्कूल था, उसको तोड़ने के बाद उसने ढाई दिन का झोपड़ा का निर्माण करवा दिया गया। एक मस्जिद है, कहा जाता है कि उस तोड़ने के बाद ढाई दिन में उस मस्जिद का निर्माण करवा दिया गया था। ऐबक ने दिल्ली में कुतुब, ऐबक ने दिल्ली में कुब्बतुल इस्लामिक मस्जिद, जो कि भारत का सबसे पहली मस्जिद, इस कुतुबुल इस्लामिक मस्जिद बनवाया, जो भारत की पहली मस्जिद थी। उसके बाद ऐबक ने अफगानिस्तान से प्रेरित होकर गया होगा ससुरा अफगानिस्तान घूमने के लिए, वहाँ पर एक जाम मीनार देखा। वो जाम मीनार देखने के बाद इसको अब बहुत अच्छा लगा। बहुत अच्छा लगने के बाद इसने आया और दिल्ली में कुतुब मीनार का नींव रखी थी। कुतुब मीनार तीन मंजिल का मीनार है, काफ़ी ऊंचाई वाला मीनार है, घूमने वाला टूरिस्ट प्लेस है। इसका दो मंजिल का निर्माण जो था कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। उसके बाद 1210 में मृत्यु हो जाने के बाद इल्तुतमिश ने इन तीन मंजिल का निर्माण करवाया था। उसके बाद मोहम्मद बिन तुगलक के समय बिजली गिरने से यह कुछ क्षतिग्रस्त हो गया था। फिर उसने फिरोज शाह तुगलक आया और फिरोज शाह तुगलक ने कुतुब मीनार को पूरी तरह से पुनर्निर्माण करवाया। आज भी जाकर देख सकते हो कुतुब मीनार। दो मंजिल ने कुतुबुद्दीन ऐबक करवाया था, तीन मंजिल ने इल्तुतमिश ने करवाया था। बिजली गिरने से क्षतिग्रस्त हो गया था, फिरोज शाह तुगलक ने फिर इसका पुनर्निर्माण करवाया। अलाउद्दीन खिलजी ने अलाई मीनार बनवाया था। अलाउद्दीन खिलजी ने अलाई मीनार बनवाया था, लेकिन सफल नहीं हो पाया। यहाँ यहाँ इसके बगल में ही आप देखोगे तो अलाउद्दीन खिलजी जो था यहाँ पर एक मीनार बनवाया था, लेकिन उसका इंजीनियर ठीक नहीं था, इस वजह से उसका जो मीनार था सक्सेस नहीं हो पाया। तो किसने बनाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। कौन सा मीनार? इस्लामिक मस्जिद अलाई दरवाज़ा बनवाया था।
और इसके बगल में जो मीनार बनवाया था वो सफल नहीं हो पाया, जिसका मीनार का नाम है अलाई मीनार। बारह सौ दस में लाहौर में चौगान खेलते समय कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो जाती है लाहौर में, और लाहौर में ही राजधानी बनवाया था और लाहौर में ही इसका मकबरा, लाहौर में ही, लाहौर में इसका मकबरा, लाहौर ही इसका राजधानी बनाया था। लाहौर में चौगान खेलते समय इसकी मृत्यु हो गई थी। इसकी मृत्यु हो जाने के बाद कुछ समय के लिए आया था आराम शाह, नाम था आराम शाह। जितना नाम बढ़िया था उसका काम भी बढ़िया था। दारू पीना, मदिरा पीना, मौज मस्ती करना, आराम ही करता रहता था, तो कोई दूसरा शासक छोड़ेगा नहीं। तीस वजह से इसका नौ दस महीना का ही कार्यकाल है, दस में बनता है और ग्यारह में इसकी मृत्यु हो जाती है। क्योंकि आराम करता है तो आराम करने वाला शासक कौन सक्सेस नहीं होता है। इसके बाद यह एक अयोग्य शासक नहीं था, बेकार शासक था। ऐबक का उत्तराधिकारी, उत्तराधिकारी था। बारह से ग्यारह ईस्वी में इल्तुतमिश ने इसे हटाकर खुद शासक बन गया था। इल्तुतमिश जो है बदायूं का, यूपी में बदायूं जो जगह है वहाँ का सूबेदार था। इसने अयोग्य शासक था, इसने आराम शाह को हटाया और हटाने के बाद हटा दिया और खुद गद्दी पर बैठ गया। इसके बाद हम जो पढ़ेंगे वो इल्तुतमिश के बारे में पढ़ेंगे। इल्तुतमिश के बारे में आगे जितने कार्यकाल होगा वो एक एक करके पढ़ेंगे।